मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मंत्री ने धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ बागेश्वर बाबा की तुलना अब आसाराम बापू से कर दी है। पटना के नौबतपुर में तेरह मई से बाबा बागेश्वर का कार्यक्रम शुरू होने वाला है, जो उसके पहले सियासी गलियारे में तरह तरह की बयानबाजी बिहार में शुरू हो चुकी है। और इसी बीच अब बाबा बागेश्वर के बिहार दौरे को लेकर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने धीरेन्द्र शास्त्री की तुलना आशाराम बापू से कर डाली है। साफ शब्दों में कहा है कि वो ना किसी का स्वागत करते हैं ना ही विरोध करते हैं, लेकिन आसाराम बापू भी बिहार में आए हुए थे, अब वो कहाँ चले गए ये किसी से बात छुपी नहीं है। अब इससे ज्यादा कुछ कहने की जरूरत भी नहीं है। बागेश्वर बाबा के ऊपर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने जिस तरीके से अपना बयान दिया है, ये साफ दर्शाता है कि धीरेन्द्र शास्त्री की तुलना आसाराम बापू से की जा रही है। वहीं दूसरी ओर कहीं ना कहीं बागेश्वर बाबा को भी जेल भेजने की चेतावनी भी दी जा रही है। किस तरीके से बिहार में बयानबाजी शुरू हुई है, सब कुछ बताते हैं आगे की रिपोर्ट में। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री तेरह मई को बिहार में आ रहे हैं। तेरह मई से सत्रह मई तक इनका ये कार्यक्रम चलेगा। उनके इस दौरे को लेकर बिहार में सियासत एकदम से गर्मा चुकी है। विपक्ष और सत्ता पक्ष में जुबानी जंग जारी है। एक तरफ जहां बजरंग दल, आरएसएस जैसे हिंदूवादी संगठन उनके समर्थन में है, बीजेपी भी इनके समर्थन में है। धीरेन्द्र शास्त्री के दरबार को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। तो वहीं सत्ता पक्ष में बैठे मंत्री बागेश्वर बाबा का ये दरबार लगने से साफ नाराजगी जता रहे हैं, इसका विरोध कर रहे हैं। धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर बिहार के पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव ने भी विरोध जताया था, जिसके बाद शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर का भी बड़ा बयान सामने आया था। बागेश्वर बाबा को लेकर भी चेतावनी दी गई है कि अगर वो बिहार में आकर नफरत पैदा करने की कोशिश करेंगे तो उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है, यानी कि अब वो जेल भी जा सकते हैं। और अब राजद की तरफ से बाबा के आगमन को लेकर विरोध के बाद अब JDU से भी भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने बाबा बागेश्वर की तुलना आसाराम से कर डाली है। बताया है कि अगर वो यहाँ आते हैं तो इन्हें कोई भी परेशानी नहीं है, वो किसी को रोकते टोकते नहीं है, ना ही किसी का विरोध जताते हैं, ना ही स्वागत करते हैं। लेकिन पटना आने के बाद उनका हाल बाबा आसाराम जैसा हो सकता है, ऐसा इशारा अशोक चौधरी ने कर डाला है। दरअसल अशोक चौधरी से बिहार में चल रही सियासी बयानबाजी के बीच धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार कार्यक्रम को लेकर सवाल जब किया गया कि बाबा बागेश्वर का पटना में कार्यक्रम है, वो बिहार आने वाले हैं, इस पर मंत्री ने अब करारा जवाब दिया है, अपनी टिप्पणी की है। अशोक चौधरी का कहना था कि जो भी आता है आने दीजिए, उनके आगमन से मुझे कोई भी परेशानी नहीं है और ना ही बिहार के लोगों को कोई इससे फर्क पड़ना चाहिए। और इसी बयान में ये भी कह डाला है कि बाबा आसाराम भी तो पटना आए थे, लेकिन पटना आने के बाद उनका क्या हाल हुआ वो अभी सबको मालूम है। अभी किस हाल में आसाराम है ये बात किसी से छिपी नहीं है। तो ऐसे में जो भी आता है आने दीजिए, जिसको आना है आए, उसकी बात क्या होगा वो खुद समझेगा।
अशोक चौधरी ने कहा है कि जिसको इन जैसे बाबा, यानी कि धीरेन्द्र शास्त्री को इन जैसे बाबा कहकर अशोक चौधरी ने पुकारा है और कहा है कि जैसे इन जैसे बाबों का जिसको भी स्वागत करना है वो कर ले, हम लोगों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता और ना ही कोई परेशानी है। तो कहीं ना कहीं इशारों इशारों में पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार कार्यक्रम को लेकर अशोक चौधरी ने भी आपत्ति जताई है और इनकी तुलना आसाराम से कर दी है। बाकी धीरेन्द्र शास्त्री को का ये दरबार पटना से करीब 25 किलोमीटर दूर नौबतपुर में लगने वाला है। 13 से 17 मई तक बागेश्वर बाबा अपना दरबार लगाने वाले हैं। बाबा लोगों से जुड़ेंगे, कथा कहेंगे। उनके इस कार्यक्रम में लाखों लोगों की भीड़ जुड़ सकती है। सिर्फ बिहार ही नहीं बल्कि बाकी और राज्य जैसे कि पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश, झारखंड, बंगाल से भी बाबा के भक्त बिहार में पहुंचने वाले हैं। कार्यक्रम की तैयारियां भी शुरू हो चुकी हैं। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री महाराज का ये भव्य दरबार 15 मई को नौबतपुर के तरेतपाली मठ में लगने वाला है, जहां दिन के 12 बजे से 3 बजे तक दरबार में पर्चे निकाले जाएंगे। 13 से 17 मई तक शाम 4 से 7 बजे तक श्री हनुमंत कथा भी होगा। 5 दिन तक कथा के साथ साथ शाम 7 बजे के बाद भजन कार्यक्रम भी चलने वाला है। बाकी इनके कार्यक्रम को लेकर लगातार बिहार में विरोध किया जा रहा है, लेकिन वहीं कुछ लोग इस, इनके पक्ष में भी हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। बाकी अब दरबार लगने वाला है, धीरेन्द्र शास्त्री का बिहार दौरा अब जल्द ही शुरू होने वाला है। इसको लेकर अब कोई अन्य जानकारी सामने आती है तो आपको वो हम जरूर बताएंगे। तब तक आप इस खबर को लेकर जो बयानबाजी शुरू हो रही है, जैसे आरोप लगाए जा रहे हैं तो कभी विरोध जताया जा रहा है कार्यक्रम को लेकर, उसको लेकर आपकी क्या राय है? आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे पीयूष और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।